कर दिया आज ये ऐलान चमन वालों ने, और ये कह दिया फूलों से बदन वालों ने।
वालों ने से
खून से लिखी थी तारीख ए बापू तूने, खून से लिखी थी तारीख ए बापू तूने, भुला दिया तुझे तेरे ही वतन वालों।
आहा, वाह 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 वाह। दोस्तों नमस्कार, मैं हास्य कवि atul jwala आपका अभिनंदन करता हूं। आज 2 अक्टूबर है, महात्मा gandhi ji और लाल बहादुर शास्त्री जी की आज जन्म जयंती है। पूरा देश इन दोनों महापुरुषों की जयंती मना रहा है। हम कलम कैफ़े के मंच पर हैं। आज हमारे मेहमान हैं वरिष्ठ व्यंग्यकार कवि श्री नरेंद्र सिंह अकेला जी, जो महाकाल की धरती से हमारे बीच आए हैं। दोस्तों, जैसा कि हर बार त्योहार उत्सव हम हमारे कैफ़े के इस मंच पर मनाते हैं, हमारे स्टूडियो में मनाते हैं। आज हमारे मेहमान हैं। आप अगर एक बार तालियां बजा दें तो मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे माइक्रोफोन पर आए और आज की इस गांधी जयंती, शास्त्री जयंती के उपलक्ष्य में जो हम यहाँ पर आपसे मुखातिब हो रहे हैं, उस बात को और थोड़ा सा आगे ले जाए। तो पूरा सदन एक बार तालियां बजाकर आवाज़ दे नरेंद्र सिंह अकेला जी।
कलम कैफ़े के सभी सुनने वालों को नरेंद्र सिंह अकेला उज्जैन की ओर से नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद भाई atul jwala जी कि आपने आज गांधी जयंती के अवसर पर मुझे यहाँ बुलाया। चंद पंक्तियों से मैं इस कलम कैफ़े के माध्यम से अपनी बात कहना चाहता हूँ।
स्वागत, स्वागत भाई साहब,
जैसा कि आपने बताया कि गांधी जयंती है, गांधी एक विचारधारा है, इसको समझने में थोड़ा वक्त लगेगा, लोग अभी भी समझ नहीं पाए हैं। अनेक प्रकार की विचारधाराएं देश में चल रही हैं। लोग फिल्मी हीरो को अपना आइकॉन बनाते हैं, हीरो बनाते हैं। मैं gandhi ji के लिए चार पंक्ति पढ़ने की कोशिश करता हूँ, सुनिएगा।
स्वागत, स्वागत भाई साहब, स्वागत।
<clears throat> कि कर दिया आज ये ऐलान चमन वालों ने,
वाह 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 वाह।
कर दिया आज ये ऐलान चमन वालों ने, और ये कह दिया फूलों से बदन वालों ने, खून से लिखी थी तारीख ए बापू तूने, खून से लिखी थी तारीख ए बापू तूने, भुला दिया तुझे तेरे ही वतन वालों।
वालों ने से आहा, वाह वाह वाह।
वाह।
भुला दिया तुझे तेरे ही वतन वालों ने। और बापू की मुझे उस वक्त भी याद आई थी, थोड़ा सा पीछे जाने की कोशिश करें। हमारे देश के गृह मंत्री हुआ करते थे मुफ्ती मोहम्मद सईद, उनकी बेटी को अगवा किया गया, देश में हलचल मची और यह शर्त रखी गई आतंकवादियों के द्वारा कि यदि आप हमारे आतंकवादियों को छोड़ देंगे तो हम रूबिया को छोड़ देंगे। साहब, देश भर में चर्चा हुई और ऐसा लग रहा था कि मुफ्ती मोहम्मद सईद इस देश को बचा लेंगे, लेकिन देश को नहीं बचाया गया, रूबिया को बचाया गया। तब इस कलमकार ने ये पंक्तियां कही थी, कि सुनिएगा
स्वागत स्वागत भाई साहब।
कि रूह बापू की समाधि में कसमसाती है, रूह बापू की समाधि में कसमसाती है, जैसे चिड़िया कोई पिंजरे में छटपटाती है, और तुमने बेटी के लिए दुश्मनों को छोड़ दिया, तुमको नेता कहें तो हमको शर्म आती है,
आहा। आहा। वाह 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 वाह। वाह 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 वाह।
तुमको नेता कहें तो हमको शर्म आती है। और दोस्तों, ये देश बड़ी नाजुक परिस्थितियों से गुजर रहा है। एक प्राणी है हमारे देश में जिसे लोग ओवैसी और न जाने किसके नाम से जानते हैं, वो समय समय पर प्रश्न उठाता है। कभी भारत माँ को गाली देता है, कभी कहता है हिंदुस्तान जिंदाबाद नहीं बोलेंगे, भारत माता की जय नहीं बोलेंगे। तब कवि सम्मेलन मंचों पर आवाज़ आती है और ये आपका भाई Narendra Singh Akela भी कुछ पंक्तियां कहने की कोशिश करता है, तो सुनिएगा कि कहो माँ भारती की जय, मेरा संदेश तो मानो, कहो माँ भारती की जय, मेरा संदेश तो मानो, हो वंदे मातरम लब पर तिरंगा वेश तो मानो, हो वंदे मातरम लब पर तिरंगा वेश तो मानो, तुम्हें शंका की नजरों से न देखेगा यहाँ कोई, तुम्हें शंका की नजरों से न देखेगा यहाँ कोई, तुम्हें ये देश मानेगा, देश को अपना मानो तुम, देश को तुम्हें ये देश मानेगा, तो अपना देश मानो तुम।
स्वागत। वाह। वाह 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 वाह। वाह। वाह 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 वाह।
और दोस्तों, हमारे युवा पीढ़ी ने न जाने कितने प्रकार के आइकॉन बना रखे हैं, कोई सलमान, कोई आमिर खान के पीछे चल रहा है। मैं युवा पीढ़ी से एक बात कहना चाहता हूँ इस मंच के माध्यम से, सुनिएगा कि बिहारी और पद्मा कर के तुमको छंद बनना है,
स्वागत स्वागत भाई साहब। वाह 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 वाह।
बिहारी बिहारी और पद्मा कर के तुमको छंद बनना है, सुवासित फूलों की तुमको मधु मकरंद बनना है, नशे ने कर दिया तुमको बड़ा ही खोखला यारों, नशे ने कर दिया तुमको बड़ा ही खोखला यारों, लगा दो आग शब्दों से विवेकानंद बनना है, लगा दो आग शब्दों से विवेकानंद बनना है।
वाह वाह वाह। वाह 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 वाह।
और दोस्तों, अपने अपने मजहब को लेकर सब झंडा उठाए हुए हैं, देश की बात कोई नहीं करता है। सबसे पहले दोस्तों देश है, तभी Narendra Singh Akela बात करने की कोशिश करता है।
स्वागत स्वागत भाई साहब।
सुनिएगा कि संभालो कंगा और कच्छा, कड़ा और केश को पहले।
वाह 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 वाह।
अतुल जी अनुप्रास अलंकार देखिएगा कि संभालो कंगा और कच्छा, कड़ा और केश को पहले, बना लेना ये परिभाषा पढ़ो संदेश को पहले।
हाँ। वाह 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 वाह।
सुनो हिंदू मुसलमानों ईसाई और सिखों, सुनो हिंदू मुसलमानों ईसाई और सिखों, धरा रह जाएगा मजहब बचा लो देश को पहले, धरा रह जाएगा मजहब बचा लो देश को पहले।
वाह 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 वाह।
और दोस्तों, इस मंच के मार्फत मैं हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तक एक छंद पहुंचाने की कोशिश करता हूं।
स्वागत।
जो मेरे साथी ये कार्यक्रम सुन रहे हैं, मैं उनसे निवेदन करूंगा कि वे अपने माध्यमों से इस छंद को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। पाकिस्तान समय समय पर नापाक हरकतें करता रहता है, हम जवाब भी देते हैं लेकिन वो फिर उभर जाता है। अभी तालिबान आया तो पाकिस्तान ने फिर सिर उठाने की कोशिश की है। मैं एक छंद के माध्यम से बात करने की कोशिश करता हूं, सुनिएगा कि नापाक इरादे वाले मेरी बात सुन पाक, तेरे ये इरादे हम खाक में मिलाएंगे।
स्वागत। वाह वाह।
नापाक इरादे वाले मेरी बात सुन पाक, तेरे ये इरादे हम खाक में मिलाएंगे। प्रेम से लिया है काम प्रेम के पुजारी हम, प्रेम के ही दीप सारे विश्व में जलाएंगे।
वाह।
अरे तीन बार हमने तुझे पीटा उसे याद रख, तीन बार हमने तुझे पीटा उसे याद रख, अब जो टकराएगा तो जिंदा दफनाएंगे।
हाँ।
और इस्लामाबाद तेरा खाक में मिला के हम, अरे लाहौर कराची पे तिरंगा फहराएंगे।
वाह। वाह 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 वाह।
साम दाम दंड भेद नीति अपनाने वाले अपनी औकात का ख्याल होना चाहिए।
वाह।
छुप छुप घात करे मीठी मीठी बात करे, नीतियों का तुझको मलाल होना चाहिए। वो सैनिकों के शीश काट काट के ले जाने वाले, सैनिकों के शीश काट काट के ले जाने वाले, चाइना का तुझको दलाल होना चाहिए। और आज सारे देशवासी मोदी जी से कह रहे, ये पाकिस्तानी बकरा हलाल होना चाहिए, ये पाकिस्तानी बकरा हलाल होना चाहिए।
वाह। वाह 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 वाह।
बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए। नमस्कार।
दोस्तों, ये थे नरेंद्र अकेला जी, उनकी बात आप तक पहुंची। उन्होंने गांधी जयंती पर भी अपनी बात कही। आपको एक बार पुनः बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप, हम अब उत्सवों की ओर बढ़ रहे हैं, अब हमारे लगातार उत्सव चलेंगे। आप उत्सवों का आनंद लें और रोज़ शाम को हमसे जुड़े रहिए। शाम को पाँच बजे कलम कैफ़े में, यहाँ हम हर शाम आपकी मुलाकात करवाते हैं एक नए मेहमान से। कल फिर मिलेंगे किसी नए मेहमान के साथ, तब तक के लिए अलविदा, गुड बाय।